शरीर के अनचाहे बालों को हटाने के लिए आज के इस वीडियो में एक कमाल की रेमेडी आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। ये जो रेमेडी है दोस्तों, आपके Body Hair को रिमूव करने के लिए आपकी मदद करेगी और साथ ही ये एक कमाल का प्रोसेस होने वाला है। इससे अगर आप अपने अनचाहे बालों को हटाएंगे तो आपको ज़रा भी दर्द नहीं होगा। किस तरीके से पेनलेस तरीके से आप अपने अनचाहे बालों को हटा सकते हैं, चलिए देखते हैं दोस्तों। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही छोटा सा लाइक भी वीडियो को ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मैटर करता है। दोस्तों, ये सबकी अलग अलग चॉइस होती है, अपनी अपनी चॉइस होती है कि हमें अपने बालों को निकालना है या नहीं। कोई कोई अपने अनचाहे बालों को निकालना चाहता है, कोई कोई अपने बालों को रहने देना चाहता है। जब हम अपने बालों को निकाल देते हैं तो हमारी स्किन जो है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और सुंदर दिखती है। हम लोग वैक्सिंग करते हैं, थ्रेडिंग करते हैं, कोई कोई लोग शेविंग भी करते हैं। और यदि आप शेविंग करते हैं तो हमारी जो बालों की ग्रोथ है वो बड़ी जल्दी होती है और थिक होती है। और वैक्सिंग जब आप करते हैं तो हमारे बाल तो हटते हैं, लेकिन हमारी स्किन जो है वो सेंसिटिव हो जाती है। कई कई लोगों को तो रेडनेस हो जाती है और काफ़ी ज़्यादा फिर वो इरिटेटिंग लगती है। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पे लिया है वो है इनो। तो यहाँ पे एक पाउच इनो का मैंने लिया है। इनो का इस्तेमाल हम अपने पेट की परेशानी को दूर करने के लिए करते हैं। उसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट डालेंगे हम इसमें वो है नींबू का रस। तो पूरा आधा नींबू का रस इसमें हम मिलाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही इनो के साथ नींबू का रस मिल चुका है तो रिएक्शन होना शुरू हो गया है। तीसरा और आखिरी इंग्रेडिएंट जो हम इसमें मिलाएंगे वो है कॉफ़ी पाउडर। तो आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर इसमें मिला करके हम तीनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। कॉफ़ी जो है ना दोस्तों, ये हमारे स्किन को लाइटन करती है, ब्राइटन करती है, साथ ही ये हमारे स्किन पर स्टिक हो जाती है, चिपक जाती है, जिसके कारण जब आप इसे रिमूव करेंगे तो आसानी से जितने भी अनचाहे बाल हैं वो भी इसके साथ रिमूव हो जाएंगे। तो बस तीन ही चीज़ लगने वाली है हमें इस रेमेडी को बनाने के लिए। धीरे धीरे आप देखेंगे दोस्तों, इसके नियमित इस्तेमाल से जो बाल है, हेयर ग्रोथ है वो भी कम हो जाएगी और आपकी स्किन भी साथ ही स्मूदर और यंगर नज़र आएगी। और साथ ही साथ दोस्तों, ये आपके हेयर ग्रोथ को भी डिले करता है। दोस्तों, बेस्ट रिजल्ट्स के लिए महीने में दो से तीन बार आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। ऐसा करने से आपके जो बाल हैं वो जड़ों से हटेंगे और लंबे समय तक आपकी जो स्किन है वो हेयर फ्री बनी रहेगी। इस रेमेडी का इस्तेमाल ना केवल अपने हाथ पैरों पर बल्कि अपने फेशियल हेयर को रिमूव करने के लिए भी आप कर सकते हैं। इस रेमेडी का इस्तेमाल आप अपर लिप्स को रिमूव करने के लिए कर सकते हैं, अपने Body Hair को रिमूव करने के लिए कर सकते हैं और अपने अंडर आर्म्स की स्किन को भी आप हेयर फ्री बना सकते हैं। इसे आपको अपने बालों के डायरेक्शन में लगाना है, पंद्रह से बीस मिनट लगा के रखना है और बीस मिनट बाद जब ये सूख जाएगा, लेकिन दोस्तों याद रखें कि आपको हंड्रेड परसेंट ड्राई इसे नहीं करना है। अस्सी परसेंट जब ये ड्राई हो जाए उसके बाद आपको इसे बालों के उल्टे डायरेक्शन में रगड़ते हुए निकालना है। आप देखेंगे आपको एक ही बार में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, आप भी मेरी सिंपल सी रेमेडी को जरूर ट्राई करें। रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके जरिए उनकी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।